क्या कोई नदी की गहराई को मात दे कर तेजधारा के उपर पैदल चल सकता है सुनने में अजीव लगेगा लेकिन एक मैला का ऐसा ही वीडियो वाइरल हो रहा है जिसके बाद लोग मैला को मा नर्मदा का रूप मान कर पूजा करने लगे लेकिन सचाई क्या है आईए हम आप को बताते हैं शोशल मीडिया पर एक वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है जो की आप तस्फीरों में देख सकते हैं जिसमें एक मैला नर्मदा नदी की गहराई और तेजधारा के बीचोबीच बिना डूबे चलती जारी है मैला को पानी में चलता देख लोगों ने यह कहन शुरू कर दिया कि यह कोई और नहीं बलकि रेवा देवी मा नर्मदा का अवतार है लेकिन जब मैला से बाचीत की तो उसने कहा कि उससे कोई सिध्धी प्राप्त नहीं है बलकि वो एक साधारन परिकर्मा वासी है जो एक साल पहले नर्मदा परिकर्मा के लिए निकली थी उनकी एक्षा थी कि वो पैदल नर्मदा परिकर्मा पूरी करे जब उनसे पूछा गया कि वो किसी को दवा देती है तो उसकी बिमारी ठीक हो जाती है क्या तब मैला ने ऐसा किसी भी चमतकार से इंकार कर दिया तो नहीं आपको बता दी कि उस नदी में आमतोर पर गर्मी में नर्मदा नदी का जलस्तर कम हो जाता है ऐसे में रेत उपर आ जाती है दूर से देखने पर लगता है कि कोई पानी पर चल रहा है शायद ऐसा ही बुजुर्क महिला के साथ हुआ था लेकिन सोशल मीडिया की अफवा ने भक्तों की भीड जुटा कर महिला को देवी बना दिया अगर आपके पास हो रहा है कुछ भी गलत या आपके पास है जनहित से जुड़ी ख़वर तो आवाज उठाएं वीडियो बनाएं हम पहुचाएंगे जिम्मेदारों तक आपकी आवाज उठाएं अपना फोन वीडियो बनाएं और हमें भेजें हमारा नंबर है 844-7819571 TV100, उत्रप्रदेश, उत्राखट, दिल्ली, मंदर दर्शन, बॉलेवर्ट, हिमाचल प्रदेश, हर्याना फैक्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले